इस debate का क्रेडिट news चौबीस चैनल को जाता है, जिसकी Link हमारे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।
तीनों मिलके, मैं उसी पे जा रहा।
कि कांग्रेस देखिए छत्तीसगढ़ में भी लड़ रही है, राजस्थान में भी लड़ रही है, पब्लिकली लड़ रही है, हम आराम से जीत लेंगे। अब क्या करेंगे?
आदिवासी जिस आदि एक मिनट एक मिनट एक चेहरे पे
आप जो इंडिया से यानी विपक्षी गठबंधन से पूछते हैं मोदी के सामने चौबीस में कौन, राज्य में आपका कौन चेहरा है बताइए? बघेल के सामने कौन?
वीडियो को आप लोगों ने छुपा रखा था कि कहीं ये वीडियो बाहर ना आ जाए, और कांग्रेस ने अगर निकाला तो कांग्रेस ने देश हित में काम किया,
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं आपके साथ A B S. आज फिर से आया हूं एक और नई debate वीडियो के साथ। जैसे जैसे दो हज़ार चौबीस का चुनाव नजदीक आ रहा है, सभी पार्टियों की दिल की धड़कन भी बढ़ती जा रही है। भाजपा अलग अपने दावे कर रही है तो कांग्रेस और विपक्ष अपना अलग दावे कर रहा है। आज की debate में आप देखेंगे कि भाजपा का प्रवक्ता गलत दावे करता है और manak Gupta उनको टोक देते हैं। जी हाँ, आजकल manak Gupta अलग ही छाए हुए हैं, ऐसी पत्रकारिता कर रहे हैं कि कुछ पूछो ही मत। जब से संदीप चौधरी इस चैनल को छोड़कर गए हैं, ऐसा लग रहा है कि संदीप चौधरी जी की आत्मा इनके अंदर आ गई है। manak Gupta अपनी बेबाक पत्रकारिता से फेमस होते जा रहे हैं। इसी debate में भाजपा के प्रवक्ता कहते हैं कि मणिपुर की वीडियो कांग्रेस ने वायरल करवाई, कांग्रेस को वो वीडियो ले जाकर उसी टाइम दे देनी चाहिए थी। वहीं पर पलटवार करते हुए आलोक शर्मा कहते हैं कि भाई आपके गृह मंत्री वहां पर गए थे, उनको क्यों नहीं दिखी वो वीडियो, उनको वहां के हालात क्यों नहीं दिखे। debate वीडियो काफी जबरदस्त है, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं।
वो तानाशाही में बदल गया है।
अजय आलोक, डॉक्टर अजय आलोक, आपकी पार्टी में बगावत के सुर बाहर इसलिए नहीं आते क्योंकि आप गुजरात मॉडल से सबको डरा कर रखते हैं, और कांग्रेस का कांग्रेस का जो बगावत का मुद्दा था वो तो खत्म हो गया अजय आलोक।
<laughs> वाह,
आप देख ही रहे हैं किसी राज्य में अब कोई बगावत नहीं है।
यस।
जरा समझाइए कैसे शनिवार की रात और रविवार का अखबार, क्या मतलब?
किएगा उससे हम लोग आगे बढ़ के काम करते हैं, जनता के बीच में काम करते हैं।
<laughs>
ये जो चीज ये जो चीज आज बोल रहे हैं कि तमाम पार्टी में हमारे ये सब काम हो रहा है, ये कर रहे हैं, ये सब हम कर करा के बैठे हुए हैं,
अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता।
तो ये सब अभी करते रहिए। उसका कारण है कि कांग्रेस की अब विचारधारा ही नहीं रही। जब पार्टी परिवार की विचारधारा पे चलने लगे ना तो पार्टी का अस्तित्व खत्म होने लगता है। तो आप लोग
आप तो उम्मीद कर रहे थे
वाह, क्या
तीनों आप लोग तीनों मिलके,
कि कांग्रेस देखिए छत्तीसगढ़ में भी लड़ रही है,
बताया,
मैं उसी पे जा रहा।
राजस्थान में भी लड़ रही है, पब्लिकली लड़ रही है, हम आराम से जीत लेंगे। अब क्या करेंगे? अब तो बगावत का मुद्दा ही नहीं है।
बढ़िया सवाल, बढ़िया है।
ये फंस गया सी एम।
भाई मानक भाई मानक आप हो गए, अभय दुबे जी हो गए, विनोद जी हो गए, खुद आलोक शर्मा हो गए। कांग्रेस रिवैम्पिंग स्कीम इतनी देर से हम लोग सुन रहे थे, इतनी अच्छी अच्छी तारीफ हो रही है, अच्छी बात है, कांग्रेस को रिवैम्प होना चाहिए। लोग चाहते हैं कि देश में एक मजबूत विपक्ष अगले पचास साल के लिए रहे।
<laughs>
उससे देश का कल्याण होगा।
क्या एक्टिंग कर रहा है।
चले एक काम कर, दो सौ रुपए दे और पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
तो बिहार के बारे में बोलना बंद कर देते हैं, जहां दलित स्त्री को निर्वस्त्र किया गया। राजस्थान में तो अशोक गहलोत ही हैं, है ना, दलित को बलात्कार भी किया, एसिड भी फेंक दिया, लेकिन मुंह पे नहीं निकलेगा। लेकिन मणिपुर मणिपुर मणिपुर, bjp का कोई प्रवक्ता मणिपुर पे नहीं बोलता।
अच्छा,
अरे मणिपुर में तो पूरा देश बोल रहा है, और पूरा देश शर्मसार है, और कांग्रेस उस तरह घटिया राजनीति कर रही है। इतनी घटिया राजनीति कि वीडियो भी रिलीज करने में पचपन दिन लगा दिया। अरे पहले ही दिन जाके दे देते अधिकारियों को वहां पे वीडियो ना।
अभी मदद है भाई, अभी मदद है।
बताओ क्या बोल रहा है।
तो अभी तक वो आरोपित कब के पकड़े जा चुके होते। दोबारा आपके वीडियो अभी जो टाइमिंग आपने रिलीज करवाई है उसके कारण फिर से अशांति हुई है, इसका जिम्मेदार कौन होगा?
ओके,
लेकिन आपको इस तरह की घटिया राजनीति करने में कांग्रेस को पी एच डी हासिल है
इसका जवाब आलोक आलोक शर्मा देंगे आखिर में।
ओके, मतलब इन तीन स्टेट्स में आप दावा कर रहे हैं तीनों राज्य जीतेंगे अजय आलोक, अभी भी आपका तीनों राज्यों में जीत का दावा है?
और इसी के कारण आगे बढ़ रहे हैं और ये सब रिफ्लेक्ट करेगा। राजस्थान क्या लड़ेंगे आप उनसे भाई? हम तो कह रहे
देखिए
निसंदेह वहां की वर्तमान परिस्थिति जिस तरह से है, सरकारें जिस तरह से काम कर रही हैं, निश्चित तौर पे तीनों राज्यों में हम दो तिहाई से ऊपर बहुमत से जीतने जा रहे हैं, इसमें कोई शक ही नहीं।
छत्तीसगढ़ में चेहरा कौन है आपका बताइए, राजस्थान में चेहरा कौन है
वाह
जो
बताइए।
बढ़िया manak,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
आदिवासी जिस आदि एक
आप जो इंडिया से यानी विपक्षी गठबंधन से पूछते हैं मोदी के सामने चौबीस में कौन, राज्य में आपका कौन चेहरा है बताइए?
एक मिनट, एक चेहरे पे चे,
बघेल के सामने कौन, गहलोत के सामने कौन?
<laughs> ये बढ़िया था।
हम अभी अभी आपने खुद ही बोला, अभी आपने खुद ही बोला कि तीन बार के मुख्यमंत्री रमन सिंह हैं, उसके बाद भी आप कहते हैं चेहरा कौन है? पार्टी को अगर नया मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट करना पड़ेगा तो पार्टी सोचेगी, कर देगी। हमको एक्सपेरिमेंट करने में एक मिनट टाइम नहीं लगता है।
वाह
अब तो सच बोल दे भोसड़ी के।
मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान हैं, बदलने की अटकलें लग रही हैं, तो ये हो रही है वो रही है, चेहरा तो वही है। लेकिन उनको भी अगर पार्टी चाहेगी केंद्र में लाने के लिए, किसी और को मुख्यमंत्री बनाने के लिए, तो पार्टी कर लेगी।
मानक जी,
अच्छा,
हमारे यहाँ कोई बगावत नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा कोई पार्टी तोड़ के भाग जाएगा, है ना।
मतलब आप कह रहे हैं रमन सिंह चेहरा है और राजस्थान में वसुंधरा चेहरा है?
ये अंतर है, ये बेसिक फैब्रिक में अंतर है। राजस्थान, एक मिनट, राजस्थान, अरे मैं मैं बोल रहा हूं,
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना।
<laughs> वाह
राजस्थान वसुंधरा राजे सिंधिया मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, उनके चेहरे पे सब मिलकर सामूहिक चुनाव लड़ेंगे, लेकिन कल को पार्टी चाहेगी, नेतृत्व चाहेगा कि वसुंधरा के केंद्र में काम करें, उनको एक सेकंड देरी नहीं लगेगी और वो भी आ जाएंगे, कोई नया मुख्यमंत्री भी आ जाएगा। देखिए, भारतीय
मानक जी,
नहीं नहीं, गोल गोल बात मत करिए, आप गोल
जनता पार्टी का कैडर का अनुशासन और पार्टी के
गोल गोल
गोल बात कर रहे हैं।
प्रति प्रतिबद्धता,
बात कर रहे हैं।
अमित शाह ने इशारा किया, बिल्कुल आप भी उसी तरह गोल गोल बात कर रहे हैं।
यही यही सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है।
बताइए ना, वसुंधरा के चेहरे पर ही लड़ेंगे क्या और छत्तीसगढ़ में रमन सिंह के चेहरे पर ही लड़ेंगे क्या?
गोल गोल बात नहीं कर रहा हूं मैं, तो मैं तो साफ साफ बात कर रहा हूं, मैं तो मैं तो साफ साफ बात कर रहा हूं।
ये फंस गया सी एम।
भाई जो हमारा पूर्व मुख्यमंत्री रह चुका है, हमारे शीर्ष नेता नरेंद्र मोदी है, पूर्व मुख्यमंत्री हैं वहां पे, फिर हमारे पार्टी में चेहरे की बात कहां से आ गई?
वाह
हमारे यहां तो चेहरे का प्रश्न ही नहीं होना चाहिए कभी भी।
अच्छा,
मानक
अब आप बिहार में चुनाव होने लगे, कहेंगे बिहार में चेहरा कौन, बिहार में चेहरा कौन? बिहार में तो हमारा कोई मुख्यमंत्री नहीं रहा है।
वहां इनका मुख्यमंत्री नहीं रहा कोई।
ओके, आलोक शर्मा बोलिए।
अजय आलोक भाई ने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई, मैं उन्हीं को थोड़ा आगे बढ़ा देता हूं। राजस्थान में पिछली बार एक नारा लगा था, मोदी तुझसे बैर नहीं और वसुंधरा तेरी खैर नहीं, और वसुंधरा तेरी खैर नहीं, ये bjp के नारे लगाते थे bjp के वर्कर्स bjp की सभाओं में, वसुंधरा की सभाओं में नारे लगते थे।
बताओ
अभी अगर इनको इतनी मजबूरी है कि वसुंधरा जी को ही चेहरा बनाना पड़ेगा तो bjp की हालत सोच सकते हैं कि सतीश पूनिया, राज्यवर्धन सिंह राठौड़, गजेंद्र शेखावत, मतलब कैसी सर फुटव्वल चल रही होगी
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
बताओ, उन्हीं को बना दिया।
कि आखिर में अर्थ कोई बात नहीं, जिससे बैर नहीं और खैर नहीं थी जिसकी, उसी को बना दो चेहरा। मध्य प्रदेश के अंदर ग्वालियर के महाराज को डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट नहीं मिल रहा है, ग्वालियर के महाराज के साथ जितने एम एल ए गए थे
अपनी चिंता कीजिए आलोक।
<laughs>
उनको टिकट नहीं मिल रहा है। और bjp जो है पूरी तरह से वहां पर नरोत्तम मिश्रा पुरी और शर्मा जी लगे हुए हैं कि ये अगली बार नहीं बनना चाहिए, ये मामा और भाई और भांजा क्या बना घूम रहा है वो।
इससे पता चलता है bjp की अंदर की हालत क्या है फिलहाल।
खैर वापस आता हूं, छत्तीसगढ़ में इनके पास चेहरा नहीं है, ये कह रहे हैं अब हम तीन बार के मुख्यमंत्री को रखेंगे या कोई नया एक्सपेरिमेंट करेंगे। इनके लिए छत्तीसगढ़ जो एक्सपेरिमेंट की भूमि है, बड़ा दुख है। मध्य प्रदेश के अंदर तो इनको केवल एक ही बिंदु हरा देगा। महाकाल में अभी दो बार होके आया हूं मानक जी पिछले दो महीने में, और महाकाल में इन्होंने अपना जो आर एस एस वाली भारत माता है इनकी, उसका उसकी जो उसका मंदिर है वो महाकाल के मंदिर से ऊंचा बना दिया इन्होंने।
अच्छा अच्छा जी, ये तो बहुत गलत किया।
आठ सौ करोड़ का गबन और वो प्लास्टिक की चाइना की मूर्तियां जो उड़ी है ना, उसी तरह से इनकी सरकार उड़ जाएगी।
आलोक शर्मा आलोक शर्मा अभी तक जो सर्वे आए हैं और जितने भी राजनीतिक पंडितों से हम बातचीत करते हैं,
वहां पर महाकाल इनको इतनी पिटाई करेंगे कि इनको
आर एस एस की भारत माता नहीं है।
सब कह रहे हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में हो सकता है कांग्रेस आगे दिखाई देती हो, लेकिन राजस्थान में आप अभी भी कमजोर स्थिति में हैं।
समझ नहीं आएगा। वापस आता हूं, एक मिनट।
ये मत समझिए कि वह राजस्थान में सब ठीक हो गया क्योंकि सचिन पायलट शांत हो गए।
हाँ वो थोड़ा विवाद चल रहा है इनका।
देखिए मुझे लगता है मानक जी, राजस्थान में पिछले एक साल में इतना इंप्रूवमेंट हुआ है कांग्रेस की सिचुएशन में, जनता अशोक गहलोत और कांग्रेस सरकार के वाहवाही कर रही है।
अच्छा जी।
अच्छा।
पांच सौ रुपए में सिलेंडर दे रहे हैं वो, और उसके बावजूद जी डी पी ग्रोथ rate में नंबर वन है राजस्थान, दूध के उत्पादन में नंबर वन है राजस्थान, तमाम चीजों में, तमाम इंडिकेटर्स में राजस्थान ने अपने आप को बीमारू स्टेट से बाहर किया है।
हाँ हमारे यहाँ तो महंगा हो रहा है सिलेंडर।
और राजस्थान के अंदर जिस तरह से तमाम चीजें आई हैं, ओल्ड पेंशन स्कीम से लेकर, आज मैं देख रहा था एडवर्टीजमेंट राजस्थान सरकार का कि हाँ एक हजार रुपया जो है वो उनका जो आश्रित लोग हैं उनको देने जा रहे हैं।
अच्छा जी।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
और जिस तरह से महिलाओं को बसों में छूट और पता नहीं कितनी योजनाएं गहलोत साहब लेकर आए हैं, और सबसे बड़ी जो चीज लेकर आए हैं वो राइट टू हेल्थ लेकर आए हैं, पूरे देश में कहीं नहीं है।
अच्छा।
पच्चीस लाख का बीमा है।
अच्छा,
आप सोचिए कि जिस गृहिणी के घर में पांच सौ रुपए में
ओके, अजय आलोक बोलिए। अजय आलोक,
वाह, बढ़िया दिया तो
सिलेंडर जा रहा
कर्नाटक में जो
बात।
होगा और उसके बावजूद राजस्थान नंबर वन होगा।
गारंटी कांग्रेस ने दी थी, कर्नाटक और हिमाचल में, वो गारंटी वाला मॉडल मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में आएगा।
एक मिनट, अंतिम बात अंतिम बात कहना चाहूंगा मानक जी, मानक जी अंतिम बात कहना चाहूंगा,
ओके।
अजय आलोक। अच्छा, आलोक शर्मा जल्दी से कंप्लीट करिए।
मानक जी मानक जी मैं अंतिम बात कहना चाहूंगा।
हाँ बोलिए, जल्दी से बोलिए आलोक।
अजय आलोक भाई उसको पूरा समय,
जवाब सर,
सबको पूरा पूरा टाइम दे रहा है ये पत्रकार।
हाँ, मैं कहूंगा मणिपुर पर ये कह रहे हैं कि वीडियो छुपा रखा था। अरे भाई, आपकी सरकार इतनी कमजोर और निकम्मी है क्या वहां पर कि कांग्रेस का वहां पर एक एम एल ए नहीं और कांग्रेस ने वीडियो को छुपा लिया। वीडियो को आप लोगों ने छुपा रखा था कि कहीं ये वीडियो बाहर ना आ जाए, और कांग्रेस ने अगर निकाला तो कांग्रेस ने देश हित में काम किया,
अच्छा,
भाई मजा आया।
ये तो सही किया, वरना कार्रवाई ना होती उन पे।
कांग्रेस ने जबकि निकाला नहीं। मैं फिर कहूंगा कि इस तरह की खबरें आनी चाहिए मीडिया में, जनता में क्यों नहीं आनी चाहिए।
मान लिया ना कि वीडियो निकाला सही समय पे, मान
मैं तो
ओके अजय आलोक बोलिए,
लिया इन्होंने,
मीडिया के साथियों से भी कहूंगा
अजय आलोक आपकी बारी है, बोलिए।
मान लिया इन्होंने।
कि इस, अरे सुनिए
अच्छा,
सबसे सबसे पहली बात आलोक भाई को बहुत बहुत धन्यवाद कि इन्होंने मान लिया कि कांग्रेस पार्टी ने वीडियो रिलीज किया है।
भाई, मैं मैंने नहीं माना ये बात, मैंने नहीं कहा कि कांग्रेस ने निकाला, और अगर कांग्रेस ने कांग्रेस ने उस मुद्दे को
ओके।
ये अभी आपने मान लिया कि कांग्रेस ने ये काम देश हित में किया है।
उठाया पार्लियामेंट में तो सही काम किया है कांग्रेस ने। लेकिन मैं पूछना चाहूंगा, अरे भाई अरे भाई
अब ये आप समझ लीजिए कि कितनी घृणित मानसिकता है।
वाह।
मुझे उम्मीद है कि हमारे तीनों पत्रकार सुन रहे होंगे और समझेंगे कि कांग्रेस की मानसिकता कितनी विकृत हो
भाई आपकी सरकार इतनी निकम्मी थी क्या? वो चाणक्य गए थे वहां पर, चाणक्य को वीडियो नहीं मिला था
ओके
गई है
क्या?
अजय आलोक की बारी, आलोक शर्मा,
सत्ता के लिए।
आज
आलोक
एक मिनट, आप बीच में मत
सोशल
शर्मा एक सेकंड रुक जाइए,
बोलिए
मीडिया पर किसी
अजय आलोक बोलेंगे।
ना, मैं बीच में नहीं बोल रहा था।
का कंट्रोल नहीं।
अजय आलोक आपकी बारी है, बोलिए।
मणिपुर की जो वीडियो वायरल हुई उसमें बहुत घटिया चीज़ थी वो, और उस अब वो वायरल हुई है, अब जाके उस पर कार्रवाई हुई। जब वहाँ पर अमित शाह पहले गए थे तो क्या उनको वहाँ का दिखा नहीं कुछ?